नमस्कार दोस्वों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शुभी उम्मीद करते हैं कि बगवान शुरी ग्रेंच जुक्या शुर्बाशी आप शुभी बहुत अच्छे होंगे अपने घर में मंगल मैश सुद्धी में होंगे जिहां दोस्वो दोस्तों आप शुभी को बता दें कि अब आपका एक और नया श्मय आ चुका है अब आप शुभी के लिए जुनकाल में बहुत ये अच्छे खुश खबरी भगवान ग्रेंच के अशिरबाशे आपको प्राप्त होने वाले हैं जिया दोस्तों आपको बता दें कि आज शाम क पांच बजे के बाद आप शुभी की जुनकाल में आपको पांच नए शुभ समचार मिलने वाले हैं जिया दोस्तों आप शुभी को बता दें कि भगवान आपको बहुत बड़ी चीज देने वाले हैं जिने पाकर आपको उसी से बिलकुल ही गदगद हो जाएंगे जिया को शुनते ही कुछ सी से उचलने पड़ते हैं और ढिंडोरा पीटने लगते हैं लेकिन दोस्तों आपको ये भूल यश में बिलकुल भी नहीं करना है जिया दोस्तों सबसे पले आपको जानना है कि कैसे यह चीज आपको प्राप्त हो शकती है इनके लिए आपको कौन सी ब उसर पर निर्मित बताए हैं तो दोस्तों वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा तभी दोस्तों आप इने जान पाएंगे और तभी ये पांच शुब समचार आपके हाथों में होंगी जिहां दोस्तों आप शुवी को बता दिए कि अब आपके जुनकाल में ये च पुशियों का श्मय आपको देने वाले हैं जिहां दोस्तों आप शुवी को बता दे कि आज शाम पांच बजे के बाशी भगवान श्रीक ग्रेंशी आपके जिवनकाल में आने वाले हैं दस तक देने वाले हैं जिहां दोस्तों आप शुवी को बता दे कि इन बातों को जिया दोस्तों बश हमें यह करना है कि अच्छे कर्म करना है जिया दोस्तों और जब बगवान का शमय आता है तो दोस्तों वह किशी ना किशी रूप में हमें उनका परिणाम देही देता है जिया दोस्तों और वह शमय अब आच चुका है जब आपके शारे दुखों का अंत होने वाले हैं और जो भी दुक के परिस्तितियों से आप गुजर रहे थे दोसों उन से चुटकर आप मिलकर अब आपको कुछियों का मार्ग दिखाने वाले हैं जिहां दोसों आपको बता दें कि कल से आपके जुनकाल की शारिश मश्याओं का अंतो हो जाएगा और जुनका आपको बता दें कि इंसान सची श्रदाशी भगवान पर बिश्वास करता है तो दोसों भगवान भी उन शबी बिश्वास करने वालों का दिल नहीं तोड़ता जिहां दोसों चाहे जेसा भी हो भगवान अपने भक्तों की मदद किसी ने किशी रूप में ज़रूर ही करते ही जे दोस्तों और ये बात हमने आपको पिछले भी कई वीडियों में बताए हैं लेकिन दोस्तों आप शुब को बता दें कि सची शर्दा होना शब्शे बड़ी चीज है क्यों दोस्तों विश्वास सची शर्दा वो चीज है जिनसे हम पत्थर में भी भगवान को प्राप् सची विश्वास है तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मंसी जैश्री गनेश जी जरूर लिखिएगा दोस्तों भगवान श्री गनेश जी का अश्य मसरबात आप शिभी को अवश्य प्र आप इन बातों को निदोरा पिटते हैं तो दोसों वहीं शी आपकी जुनकाल की बूरे दोर की शुरूआत होती है आपके दुश्मन आपशी इर्षिया लुवेक्ति आपके शर्चाइ जानकर वे पहले ही आपशे इर्षिया करने लगते हैं और आपकी कारियों में बिगन शिदे के ये आपके जिम्यदारी होगी तो आई दोस्तों बात करते ही कि भगवान श्री ग्रेश जी कैसित पाशी आज शाम पांच बज़े के बाद आपके जुनकाल में वो पांच बड़ी शुब समचार कौन-कौन शी है दोस्तों ये शुमे अपनी वैस्टम दिंचर्याश ये कुछ शुमे अपने परिवार और शमद्यों के लिए आवश निकाले इसी दोस्तों आप तरामुक्त और उर्जावान भी महशुर करेंगे अपनी परतिवा के दम पर आप अपनी अलग पहचान बनाने में भी शुमे क सकती है परते कारी को ठंडे दिमाग से सोच विजार करके ही करें साथी बचों की शुमस्याओं के श्मधान में अपना अवश्य सयोग दें यह आपके लिए आपके लिए आपको बदा दें कि भावनतों को रूप से जो समय है आपके लिए आपको श्वकार्तम महसूर हो सक गछता है दोस्तों आपको बता दें कि जीवंच्याली में बतलाव लाने के लिए आपके प्रतनी आश्मी जारी रहेंगे फिर वे वक्त का लिया रखना भी आपके लिए अत्यांत्य आवश्यक होंगे और इच्टों आपकर वावत्यों के कि खर्चों के दिखता भी रहेंगी प्रंतु ये खर्चे कुछ बहतर और भई शमंदी सुवी जनाओं के लिए होंगे इसलिए घवराये नहीं और इसके साथ ही दोस्तों कभी-कभी आपका शंकलानों शवाव बंते कारियों में जुकावट डाल सकता है इसलिए दोस्तों य आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों खुद को आर्थिक शौबरूप से शवल बनाने के आपकी कोशिश से समय सफल हो रही है लेकिन दोस्तों केवल पेशों की तरफ ही ध्यान देने की वज़श्य व्यक्तिकत बातों को नदर अंदाज करना आपके लिए भष में तकलिफ दायक रह शकता है इसलिए दोस्तों रिलेशन्सिप को बहतरिन बनाने की कोशिश करते रहे हैं क्योंकि ये आपके भष शमंदी सभी कारियों के रिए महत्पूर्ण रहने वाले हैं और इसको प्रांतों से ये शमय आपके लिए समय होगे दोस्तों आपको आपके व्यक्तिकत में ये शमय निखा रहने वाले हैं और इसके साथी दोस्तों ये शमय आर्थिक समस्या के कारण आपको अपनी कुछ जर्जनाने अस्तगित भी करनी पर सकती है किसी नईदिकी रिष्तिदार से शम्दित कोई असुप सूचना मिलने शी मन में कुछ जो ह वेराग्य जिसी इस्तिती भी उत्तपन हो शकती है अश्के साथी दोस्तों ये शमय आपके लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दे कि बंते हुए काम अचानक बिगड़ने के वज़श्य आपको मांसिक तकलीप का शामना भी करना होगा फिर भी प्रस्तिती को पूरा कोई समयोंगे आपको बता दे कि दोस्तों ये शमय कापी शमय बाद घर में मेहमानों के आगमाश खुश्चनमा वातार में रहेगा तथा एक दूसरे के मेल मिला भात्रियन दिंजर्या शे रहात आपको देरे वाले हैं और इसको प्रांद दोस्तों आपको बता दे कि कुछ लोग आपकी छवी को खराब करने का एश्मी प्रयाश भी करेंगे अपना वैवार श्रेमित रखें क्रोध और आवेश में इस्तितियां ज्यादा बिगड़ सकती है तो इन पर आपको जो है रोक लगानी चाहिए यह आपके लिए यह बहतर शाक्त होंगे और इसके प् दूरियां बनाकर रखें यह आपके लिए बहतर होंगे आपको मिल रहें जो है अप्यस की वज़र से लोगों दोबरा हो रही आलुष्णा भी आपकी बढ़ सकती है और इसकी प्राहत दोस्तों यह बात करें तो दोस्तों यह दिन के दूसरे पक्ष में ग्रह गोचर आपक किसी परकार की वैस्ता में कोई दिकत भी आशकती है इसका आश्में आपको ध्यान रखने की आवशकता होगी इसके साथी दोस्तों वैश्या की बाधाएं काफी हद तक आपकी दूर भी होंगी प्रंतु आर्टिक इस्ति मद रहने के वज़िशे आत्मिश्वास भी आपक पर शपलता इंतजार कर रहा है दोस्तों बसरते आपको ध्यान रखते हुए आपको उचित परिश्रम करने की आवशकता होगी जो की आपको शपलता के रहा पर ले जाने वाली है दोस्तों नोकरी में आपके जो भी कारे हैं उच्चतर परिणाम भी यश्मी हासिल करेंगे इसके साथी दोस्तों यश्म לש में आपके केरिट के लिए समय होगी आपके वयोषाय के लिए ज होगी दोस्तों आपको बता दें कि शरकारी शुवाद हिच्टियों को अपनी मन, पसनल, आथर्थे मिल ले से सुप सुचना आपको प्राप्त होगी जिसमेए प्रमोशन की भी उम्मिद है वॉयिशाई में यह जिसमेश है आपके लिए अलतिरिक्त आई की सुब इसतियां बर रही है और इसके चाहाते दोस्तों यह जमेशाय के लिए सम्हूंगे आपके खेरिर के लिएogen होंगे दोस्तों आपको बता दें कि नोकुरी और बिजनस में का महावल जो है अपने अनुकुल बनाने में आप सक्चम रहेंगे शोपी हुए जमेदारियों का भी निर्वाहन आप यह में बहुत थी बखुबी तरीके से करणे में कामियाब रहेंगे दोस्तों आपको बदा दें कि जो समय आपके लिए हो शकता है कि गोई दिकत आने पर आप अपने वश्वूलों और फिर शिद्धान्तों से कुछ समझोता भी कर सकते हैं अगर आपकी लव लाइव को लेकर बात करें तो दोस्तों ये शुमे पारिविरिक जीवन ठीक रहेगा जीवन साथी के श्वास को लेकर कुछ चिंता रह शकती है परन्तु घर की विवयस्ता सुचारू रूप से सलती रहेंगी और इसको प्राहन दोस्तों ये श्मी आपके लव लाइव के लिए आपके पारिविरिक जीवन के लिए दोस्तों आपको बता दें कि जीवन साथी के शाथ किसी पारिविरिक शमंस्या का जो है समंस्या को लेकर थक्रार रह शकती है प्रन्तु आप जो है अपनी सूच्वी दोवरा उसका अशर पारिविरिक शुक्सान पर नहीं पढ़ने देंगे और श्क्राइब अपके लब लाइप के लिए समयोंगे आपके पारी जोन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि अफेर्ष के मामलों में आपको यश्मी सावधान रहने की आवशकता होंगी अपनी कोई गुप्त बात बाहर आशकती है जिसका दूस प्रभाव आपके बैवाई की जिवन पर भी पढ़ेगा तो दोस्तों यश्मी इन सभी चीज़ों को लेकर सावधान रहने की आवशकत आँगी शाथि अगर स्वास्त के बात करें तो दोस्तों यश्मी मोश्रम की वज़े से कोई अलर्जी होने की आशंका बन रही है बिना वज़ा लोगों शे मेल जोल ना रखें यह आपके श्वास्त के लिए इसमें बैथ रहोंगे और इसके प्राना दोसे यश्मी आपके स्वास्त के लिए समयोगे दोस्तों आपको बताते हैं कि शिर में भारीपन तथा मनोगल में कमी मैसूद करेंगे आत्मसक्ति बढ़ाने के लिए आपको यश्मी ध्यान और मेडिरेशन का शहरा लेना चाहिए